Good morning students, Maa Ram Murti Classes में आप सभी का स्वागत है। Students, आज हम लोग Class 12th का थर्टींथ चैप्टर की Exercise 13.2 करेंगे। 13.2 के हम क्वेश्चन नंबर 7 वाइज से आगे करेंगे। तो सेवन्थ क्वेश्चन में हमें निकालना है find the vector equation of the line joining the point whose position vector I minus two J plus K and minus two J plus three K, यानी दो पॉइंट के पोजीशन वेक्टर दे रखे हैं, हमें इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन की इक्वेशन निकालनी है। अब Students, मैंने इस Exercise की जो फर्स्ट पार्ट है वीडियो का, उसमें मैंने आपको वेक्टर इक्वेशन निकालनी सिखाई थी। Vector equation of a line passing through, passing through two point, two point क्या थी Students हमारे पास, r is equal to A one plus lambda B minus A, A plus lambda B minus A, where A and B क्या थे हमारे पास, पासिंग पॉइंट, टू पॉइंट्स। ए हमने एज्यूम कर लिया, ए वेक्टर एज्यूम कर लिया X one Y one Z one, और बी वेक्टर क्या एज्यूम कर लिया, एंड बी क्या एज्यूम कर लिया X two Y two Z two. हमें उस लाइन की इक्वेशन मैंने आपको निकालनी सिखाई जो दो पॉइंट से पास हो रही है, यानी इसका पोजीशन वेक्टर क्या है ए और इसका पोजीशन वेक्टर क्या है बी। तो हमारे पास फार्मूला था A plus lambda two B minus A. और कार्टेशियन इक्वेशन क्या थी, कार्टेशियन इक्वेशन थी Students, कार्टेशियन इक्वेशन थी हमारे पास, वो थी x minus x one upon x two minus x one plus y, y minus y one is equal to y minus y one upon y two minus y one और z minus z one upon z two minus z one. तो Students यही थी। तो ये था हमारे पास सेकंड इक्वेशन। और जो फर्स्ट वाली थी, जब हमें एक पासिंग वेक्टर पता और पैरेलल वेक्टर पता है, तो वो थी हमारे पास सेकंड इक्वेशन थी हमारे पास r is equal to A plus lambda m, where m क्या था पैरेलल वेक्टर और ए क्या था पासिंग वेक्टर। और कार्टेशियन क्या थी इसकी, और कार्टेशियन थी हमारे पास, कार्टेशियन थी हमारे पास x minus x one upon A, y minus y one upon B और z minus z one upon C. ये उस लाइन की कार्टेशियन इक्वेशन और वेक्टर इक्वेशन थी जिसका हमें पासिंग वेक्टर पता और पैरेलल वेक्टर पता है। अब सेवन्थ क्वेश्चन में उसने कहा है, देखिए आप देख सकते हो, find the vector equation of the line joining the point whose position vector are. Position vector दे रखे हैं दो पॉइंट्स के, तो position vector let position Vector of two points क्या दे रखे हैं Students हमारे पास? एक है हमारे पास ए अज्यूम कर लिया, क्या है ए, हमने टू आई आई दे रखा है, I minus two J plus K, और एक दूसरा पॉइंट हमने अज्यूम कर लिया B minus two J plus three K. तो जब दो पॉइंट पता है तो लेट ए क्या है, इसका पोजीशन वेक्टर, बी है इसका पोजीशन वेक्टर। लेट ए हमने क्या मान लिया, A is position vector, position vector of A का, और बी क्या है, position vector of point B. तो ए किसके इक्वल आएगा, ए अगर इसका पोजीशन वेक्टर है तो ए वेक्टर किसके इक्वल है, I minus two J plus K, और बी वेक्टर किसके इक्वल है, इसका, इस बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है तो वो आएगा minus two J plus three K. मुझे वेक्टर इक्वेशन चाहिए तो वेक्टर इक्वेशन क्या आएगी, वेक्टर इक्वेशन हमारे पास आएगी R is equal to A plus lambda B minus A, यही आएगी Students हमारे पास वेक्टर इक्वेशन। तो बी माइनस ए निकालते हैं, बी माइनस ए, तो B minus A minus two J plus three K cap में से माइनस करेंगे I minus two J cap plus K cap, तो ये आएगा स्टूडेंट माइनस टू जे, ये माइनस आई बच गया, minus I minus two J और plus two J zero J और प्लस का थ्री के माइनस का के प्लस का टू के कैप। तो इक्वेशन क्या आई Students, वेक्टर इक्वेशन क्या आई, वेक्टर इक्वेशन वो आई Students हमारे पास R is equal to A, A कितना है मेरे पास I minus two J plus K plus lambda into B minus A, B minus A की वैल्यू है minus I plus zero J plus two K. तो यही था Students हमारे पास फार्मूला। अब देखते हैं हम इसका एट्थ क्वेश्चन। तो एट्थ क्वेश्चन क्या है Students देखते हैं, आइए। Find the equation of straight line passing through the following point in vector as well as in Cartesian. Cartesian और वेक्टर फॉर्म में हमने इक्वेशन ऑफ लाइन निकालनी है, हमें दो पॉइंट्स गिवन है। तो एट्थ का हम एक पार्ट करवाते हैं, बाकी सेकंड पार्ट आपने खुद करना है। फर्स्ट पार्ट क्या है, let points, let given points, हमने क्या एज्यूम कर लिया, एक को ए, ए, ए हमने एज्यूम कर लिया Students फोर जीरो थ्री, और एक को बी, बी एज्यूम कर माइनस वन टू सेवन। तो अब हमें एक वेक्टर और कार्टेशियन इक्वेशन निकालनी है। तो ये वेक्टर इक्वेशन निकालनी है तो एक को पासिंग वेक्टर मान लें, सेकंड माइनस फर्स्ट को पैरेलल वेक्टर। तो हमारे पास Students वेक्टर इक्वेशन क्या आई, वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन Passing through, passing through कौन कौन से point, A four zero three and B minus one two seven. तो क्या थे Students vector equation? Vector आएगी, पहले पॉइंट को हम पासिंग वेक्टर मानते हैं four I plus zero J plus three K, zero J plus three K, और second minus first plus lambda into second minus first minus one minus four into I cap, two minus zero, B minus A को हम पैरेलल वेक्टर मानते हैं, two minus zero J cap plus seven minus three K cap. तो Students ये आया four I cap plus three K cap, zero को तो हम लिखेंगे नहीं, plus lambda into minus five I cap plus two J cap plus four K cap. तो ये आई हमारे पास वेक्टर इक्वेशन जो दो पॉइंट से पास कर रही है, क्योंकि सेकंड माइनस फर्स्ट को ए, यानी पैरेलल वेक्टर क्या होगा, जो लाइन दो पॉइंट से पास कर रही है, प-, एक, एक पासिंग पॉइंट ले लिया और कोई भी लाइन अपने आप के पैरेलल होते हैं, यानी ये लाइन ए बी के तो पैरेलल हो गए, ए बी के डायरेक्शन रेशो हो गए बी माइनस ए, यानी वो बी माइनस ए हमने ले लिए। अब Students हम कार्टेशियन इक्वेशन निकालते हैं। कार्टेशियन इक्वेशन क्या थी हमारे पास, x माइनस एक्स वन, ये एक्स वन है four, y minus zero, z minus three upon x two minus x one minus one minus four, two minus zero, seven minus three. तो Students मेरे पास आया x minus four upon minus five, y upon two और z minus three upon four. This is our Cartesian equation. अब हम Students इसका नाइन्थ क्वेश्चन करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, find the coordinate of the point where the line passing through the two point cross X Y plane. हमने उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालने हैं जहां पे इन दो पॉइंट से पास करने वाली लाइन एक्स वाई प्लेन को क्या करेगी, क्रॉस करेगी। So Students given two point क्या है, नाइन्थ का first part, given two points, let given two points. हमें कौन कौन से गिवन है Students, हमें गिवन है वन थ्री फोर, लेट ए ले लिया वन थ्री फोर और बी क्या है टू माइनस फोर सिक्स। तो हम Students हमें उन पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकालें जो इन दो पॉइंटों से पास करने वाली लाइन एक्स वाई प्लेन को क्रॉस करे। अब देखिए Students इन दो पॉइंटों से पास करने वाली लाइन निकालते हैं, equation of line passing through, passing through कौन कौन से पॉइंट है Students हमारे पास, A one three four and B टू माइनस फोर सिक्स, क्या आएगी, x minus x one one, y minus three, z minus four upon x two minus x one two minus one, y two minus one minus four minus three, z two minus z one six minus four. तो ये आई Students x minus one by two, y minus three by minus seven, two minus one one आएगा Students, और z minus four by two. Since, since line cross, उसने कहा X Y plane, X Y plane, अगर वो एक्स वाई प्लेन को क्रॉस करती है so z is equal to क्या होएगा, एक्स वाई प्लेन पे जेड की वैल्यू जीरो होती है Students. सो पुट हम करेंगे z is equal to zero, z की वैल्यू जीरो रखें तो यहाँ पे जेड की वैल्यू जीरो रखेंगे तो आएगा एक्स माइनस वन बटे one, y minus three upon seven minus seven, z की जगह जीरो रखें तो zero minus four upon two, तो यानी एक्स माइनस वन को एक बार माइनस फोर बाई टू यानी माइनस टू के इक्वल करेंगे, एक बार इसको वाई माइनस थ्री को बाई सेवन को माइनस सेवन को किसके इक्वल रखें, माइनस फोर बाई टू यानी माइनस टू के इक्वल, एक बार इसको इसके इक्वल रखा, एक बार इसको, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आई माइनस टू प्लस वन यानी एक्स आया हमारे पास Students, एक्स आ गया हमारे पास माइनस वन, और यहाँ से एक बार y minus three is equal to minus fourteen, तो y is equal to fourteen plus three seventeen आ जाएगा, और z की वैल्यू कितनी आई है जीरो। सो पॉइंट क्या आ गया Students, सो पॉइंट आ गया जहाँ पे एक्स वाई प्लेन को क्रॉस कर रही है, तो x value minus one, y की वैल्यू सेवनटीन और z की वैल्यू जीरो। हमने z तो जीरो पुट किया है ना Students. अब Students इस नाइन्थ का हम सेकंड पार्ट देखते हैं। नाइन्थ का सेकंड पार्ट, उसने कहा है the x coordinate of a point on the line joining the point P and Q is four, find the z coordinate. So given point है हमारे पास, P है हमारे पास Students टू टू वन और Q है फाइव वन माइनस टू। उसने कहा है कि इन दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, फोर है, तो जेड कोऑर्डिनेट निकालना है, फाइंड दी जेड कोऑर्डिनेट। तो पहले इन दोनों दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन निकालते हैं। तो equation of line passing through कौन कौन से पॉइंट Students, P हमने ले लिया two two one and Q हमने ले लिया फाइव वन माइनस टू। इन दोनों से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन क्या आएगी, x minus x one two is equal to y minus y one two, z minus z one one upon x two minus x five minus two upon y two minus one, one minus two upon z two minus two minus one. तो x minus two upon three, y minus two upon minus one और z minus one upon minus three. और गिवन क्या है, गिवन है हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट किसके इक्वल है, एक्स की वैल्यू किसके इक्वल है Students, फोर के इक्वल है। एक्स कोऑर्डिनेट उसने फोर गिवन है। सो, अगर एक्स की वैल्यू फोर है तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू फोर रखें, four minus two upon three is equal to y minus two upon minus one और z minus one upon three. तो फोर माइनस टू ये आ जाएगा टू अपॉन थ्री। अब जेड कोऑर्डिनेट निकालना है Students, हमने y minus two upon minus one, z minus one upon three. अब जेड कोऑर्डिनेट निकालना है तो z minus one upon three को किसके इक्वल रखेंगे, टू बाई थ्री के। अगर वाई कोऑर्डिनेट भी निकालना होता तो y minus two upon minus one को इसके इक्वल रखते। अब मैंने जेड कोऑर्डिनेट निकालना है तो जेड वाले को इसके इक्वल रखें, तो जेड माइनस तीन से तीन कैंसिल, तो z is equal to two plus one, minus one उस साइड आके प्लस वन, तो जेड की वैल्यू कितनी आ गई Students हमारे पास थ्री। यहाँ पे एक मिस्टेक है Students, यहाँ पे z minus one upon minus three है तो ये माइनस थ्री रखेंगे तो यहाँ पे माइनस थ्री रहेगा, ये माइनस थ्री रहेगा। तो जब माइनस थ्री रहेगा तो हमारे पास जो ये तीन से तीन कैंसिल है तो ये माइनस टू बचेगा, माइनस टू प्लस वन ये आएगा माइनस वन, तो जेड की वैल्यू हमारे पास आएगी Students माइनस वन। अब देखते हैं Students इसका tenth question. The point A B C are the three vertices of a parallelogram A B C D. Find the vector and Cartesian equation of line A B and B C and find the coordinate of the fourth vertex D. देखिए फोर वर्टिसेस दे रखे हैं हमें पैरेललोग्राम के, यानी थ्री वर्टिसेस दे रखे हैं, फोर्थ वर्टेक्स यानी डी के हमने वर्टिसेस निकालने हैं। तो टेंथ क्वेश्चन में हमें दे रखा है ए कितना दे रखा है हमें, लेट गिवन पॉइंट ना, गिवन पॉइंट है हमारे पास Students, गिवन पॉइंट है हमारे पास ए दे रखा है हमें one three four, B given है माइनस वन सिक्स टेन और सी गिवन है माइनस सेवन फोर सेवन और फोर्थ वर्टेक्स डी के कोऑर्डिनेट निकालें, let D is equal to हमने मान लिया एक्स वाई जेड। अब ये चारों वर्टिसेज किसके हैं Students, पैरेललोग्राम के हैं, उसने कहा है पैरेललोग्राम है, यानी ये ए बी सी डी जो वर्टिसेज हैं Students हमारे पास ये पैरेललोग्राम के हैं, यानी यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, ये सी है और ये डी हमने एज्यूम कर लिया एक्स वाई जेड। तो उसने कहा है find the find the vector and Cartesian equation of side A B, A B की, बी सी की और ए बी और बी सी के हमने वेक्टर और कार्टेशियन इक्वेशन लिखने। तो पहले तो Vector equation लिखें या कार्टेशियन एज you wish. तो vector equation of A B, vector equation of A B क्या आएगी student? Vector equation of A B, A है हमारे पास वन थ्री फोर और बी है हमारे पास माइनस वन सिक्स टेन। तो ए बी की वेक्टर इक्वेशन क्या आएगी? वेक्टर इक्वेशन आएगी R is equal to A, A तो यही होगा स्टूडेंट पॉइंट, यानी I plus three J plus four K plus lambda into parallel vector, parallel vector A B है और ए बी के डायरेक्शन रेशियो क्या होंगे B minus A, minus one minus one into I plus six minus three into J cap plus ten minus four into K cap. तो ये आया student I plus three J cap plus four K cap plus lambda into minus two I plus three J cap plus six K cap. तो ये आ गया हमारे पास वेक्टर इक्वेशन। और कार्टेशियन इक्वेशन लिखनी है स्टूडेंट्स, कार्टेशियन इक्वेशन तो वो क्या आएगी? एक्स माइनस एक्स वन, ये एक्स वन है one, Y minus Y one three, Z minus Z one four upon X two minus X one minus one minus one, फिर सिक्स माइनस थ्री, फिर टेन माइनस फोर। तो स्टूडेंट्स ये आई X minus one upon minus two, Y minus three upon three और Z minus four upon six. Cartesian equation आई ए बी की, इसी तरह से बी सी की लिखनी है स्टूडेंट्स। तो vector equation of B C, vector equation of B C. अब बी क्या है स्टूडेंट्स मेरे पास point minus one six ten और सी क्या है माइनस सेवन फोर सेवन। तो वेक्टर इक्वेशन आएगी स्टूडेंट्स हमारे पास minus I plus six J cap plus ten K cap plus lambda into B minus seven, यानी हमारे पास लैम्डा इंटू हमारे पास क्या आएगा स्टूडेंट बी माइनस ए के वेक्टर, यानी बी माइनस ए मीन्स हमारे पैरेलल वेक्टर, बी सी लाइन किसके पैरेलल है? बी सी के पैरेलल है, कोई भी लाइन अपने आप के पैरेलल, तो बी सी के डायरेक्शन में B minus C minus B, तो माइनस सेवन माइनस और माइनस प्लस का वन आ जाएगा इंटू आई, और फिर four minus six into J plus seven minus ten into K cap. तो ये आया students R is equal to minus I plus six J cap plus ten K cap plus lambda into minus six I minus two J plus six seven minus ten minus three K cap.
अब कार्टेशियन इक्वेशन क्या आएगी, कार्टेशियन इक्वेशन वो आएगी x minus x one, x minus x one, x one कितना है माइनस वन तो plus one, y minus six और z minus ten upon x two minus x one minus seven minus और माइनस प्लस का वन, फिर y two minus one four minus six और z two minus z one seven minus ten. तो ये आएगा students x plus one upon minus six, y minus six upon minus two और z minus ten upon minus three. This is our Cartesian equation of the line. हम स्टूडेंट माइनस से कैंसिल भी कर सकते हैं क्योंकि डायरेक्शन रेशो है, डायरेक्शन रेशो में अगर कोई चीज़ कॉमन है तो हम उसको कैंसिल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे जैसे इसको इस वे से भी लिख सकते हैं, x plus one by six, y minus six by two, minus से डिवाइड कर सकते हैं हम। डायरेक्शन रेशो को किसी भी सेम नंबर से हम कैंसिल मल्टीप्लाई या डिवाइड करें, हमने माइनस से मल्टीप्लाई कर दी सभी direction, z minus ten upon three. अब उसने कहा है find the vertex of, find the coordinate of fourth vertex D. अब डी के कोऑर्डिनेट सिंस हम कह सकते हैं since A B C D are vertices किसके हैं, वर्टिसेज ऑफ पैरेललोग्राम। अगर पैरेललोग्राम के वर्टिसेज है तो डायगोनल ऑफ पैरेललोग्राम बाइसेक्ट करते हैं, diagonal of parallelogram bisect each other, bisect each other, एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे Students. अब ए क्या है मेरे पास, ए है वन थ्री फोर, बी है माइनस वन सिक्स टेन और सी है माइनस सेवन फोर सेवन और डी है Students एक्स वाई जेड। अब डायगोनल ऑफ पैरेललोग्राम बाइसेक्ट करेंगे और बाइसेक्ट करेंगे तो mid point of, mid point किसका, of B D is equal to mid point of A C, B D is equal to mid point of A C, mid point of A C, क्योंकि अगर बाइसेक्ट करते हैं तो उनके मिड पॉइंट क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे, मिड पॉइंट ऑफ ए सी। अब mid point of B D, mid, mid point कैसे निकाला जाता है स्टूडेंट, एक्स प्लस यानी पहले दोनों का सम डिवाइड बाय टू यानी x minus one by two और दूसरा y plus six divide by two और तीसरा z plus ten divide by two, x one plus x two divide by two, ऐसे ही होता है ना। इसी तरह से one plus seven, one minus seven है तो one minus seven upon two, दूसरा आ गया हमारे पास three plus four upon two और तीसरा आ गया four plus seven upon two. तो यहाँ से अगर ये ऑर्डर ट्रिपलेट है स्टूडेंट, ट्रिपलेट है ना, तो इक्वल है, तो इसमें पहला जो कोऑर्डिनेट है पहले के इक्वल आएगा, तो यानी x minus one by two किसके इक्वल आएगा, one minus seven by two के, और यहाँ से y plus six by two किसके इक्वल आएगा, Three plus four by two के, three plus four by two के, और z plus ten by two किसके इक्वल आएगा, four plus seven by two के। तो टू से टू कैंसिल, टू से टू कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो x आ गया Students one minus seven minus six plus one, और y आ गया यहाँ से तीन चार सात माइनस छः, और z आ गया Students मेरे पास चार सात ग्यारह माइनस दस। तो ये आया Students हमारे पास x is equal to आया हमारे पास x is equal to minus five, और y की वैल्यू आई हमारे पास, y की वैल्यू आई Students हमारे पास वन, और z की वैल्यू आई one. So coordinate of fourth vertex क्या आ गए, so coordinate, so coordinate of D क्या क्या आया Students, coordinate of D, x की वैल्यू आया minus five one minus five, y की वैल्यू वन और z की value one, minus five comma one comma one. अब इलेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं Students, find the equation of line passing through A B C and perpendicular to the line x बटे एल वन, वाई बटे एम वन, जेड बटे एन वन, एक्स बटे एल टू, वाई बटे एम टू, जेड बटे एन टू। अब Students आपने देखा हमें किसी लाइन की इक्वेशन निकालनी है, एक तो पासिंग पॉइंट चाहिए और एक पैरेलल वेक्टर चाहिए। हमें, हमें दो चाहिए क्योंकि हमें किसी भी लाइन की इक्वेशन निकालने के पासिंग वेक्टर क्या होगा, यानी ए कहते हैं हम पासिंग वेक्टर हमें पता है, और पैरेलल वेक्टर को अगर दो पॉइंटों से पास हो रही है लाइन तो बी माइनस ए कहेंगे, अगर वो पैरेलल वेक्टर दे रखा है तो उसको हम एम कहेंगे। Students मैंने आपको दो तरह की इक्वेशन बताई थी, टू टाइप्स ऑफ इक्वेशन बताई थी, आप देख सकते हो Students. एक तो ये थी इक्वेशन जब हमें एक पैरेलल वेक्टर पता है और एक पासिंग वेक्टर पता है, तो are is equal to आई थी ए प्लस लैम्डा एम, यानी एक आर ए क्या है पासिंग वेक्टर, दूसरा है पैरेलल वेक्टर। अगर पैरेलल वेक्टर नहीं पता, कोई भी लाइन अपने आप के तो पैरेलल होती है, तो मान लो वो ए और बी दो पॉइंटों से पास कर रही है वो लाइन, तो ए बी अपने आप के तो पैरेलल है, यानी ए बी के तो पैरेलल है, तो ए बी के पैरेलल वेक्टर क्या आएंगे, ए बी के डायरेक्शन में बी माइनस ए आएंगे, पोजीशन वेक्टर बी माइनस ए, तो हमें बी माइनस ए यानी पैरेलल वेक्टर हो गया ना बी माइनस ए, तो यानी एक तो पासिंग वेक्टर चाहिए और एक पैरेलल वेक्टर, चाहे तो वो बी माइनस ए की फॉर्म में हो या डायरेक्ट हमारे पास एम की फॉर्म में हो, अगर डायरेक्ट पैरेलल वेक्टर दे रखा है। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे पासिंग पॉइंट तो है अल्फा बीटा गामा, और जिस लाइन की इक्वेशन निकालें, find the equation of line passing through, इस पॉइंट से पास करो और वो इन दो लाइन से क्या हो, परपेंडिकुलर हो, तो हमें ये गिवन है, वो जो रिक्वायर्ड लाइन है वो इनसे क्या है, परपेंडिकुलर है। देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन है, पासिंग पॉइंट क्या है Students, passing point of required line, passing point of required line, जिसकी ज़रूरत है, रिक्वायर्ड लाइन क्या है Students, वो है हमारे पास alpha beta gamma and given two perpendicular line, two perpendicular line कौन कौन से Students, एक है एक्स अपॉन एल वन, एक है वाई अपॉन एम वन और एक है Z upon N one. And दूसरी क्या है Students, X upon L two, Y upon M two और जेड अपॉन एन टू। अब वो जो हमारे पास रिक्वायर्ड लाइन है वो इस लाइन से ही परपेंडिकुलर है और इससे ही परपेंडिकुलर है, तो हमें रिक्वायर्ड लाइन के पासिंग पॉइंट तो पता है, डायरेक्शन रेशो नहीं पता, यानी पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन रेशो नहीं पता, यानी जो वेक्टर होता है पैरेलल उसके डायरेक्शन, यानी पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन रेशो को हम लाइन के डायरेक्शन रेशो बोलते हैं, तो हमें लाइन के डायरेक्शन रेशो नहीं पता, पासिंग पॉइंट पता है। लेट हमने डायरेक्शन रेशो मान लिए, let A B C be the direction ratio of required line, required line A B C हमने क्या मान लिया, डायरेक्शन रेशो मान लिया किसके, रिक्वायर्ड लाइन के। अब वो रिक्वायर्ड लाइन के डायरेक्शन रेशो है, अब रिक्वायर्ड लाइन इस लाइन से परपेंडिकुलर है और वो इससे भी परपेंडिकुलर है। अब जब दो लाइन परपेंडिकुलर हो तो उनके डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई जीरो होती है, तो इस लाइन के डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई क्या है, यानी ये लाइन वन है और ये क्या है, टू है। Since required line is perpendicular to line one and two, so हमें पता है जब दो लाइन परपेंडिकुलर तो उनके डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई जीरो होगी, तो रिक्वायर्ड लाइन के डायरेक्शन रेशो ए है और इसके डायरेक्शन, इस लाइन के डायरेक्शन, डायरेक्शन रेशो क्या होता है, नीचे होते हैं Students, मैंने बता, वही बताया था ना, ये जो, ये क्या है, जो इस लाइन के डायरेक्शन रेशो है एक्स वाई यानी इसका पासिंग पॉइंट तो जीरो जीरो एक्स में से जीरो माइनस वाई में से जीरो, जो नीचे होते हैं वो डायरेक्शन रेशो होते हैं ना कार्टेशियन इक्वेशन में, तो ये डायरेक्शन रेशो है Students. ये देखिए मैंने आपको कल बताया था जब मैं ये क्वेश्चन करवा रहा था कि डायरेक्शन रेशो क्या होते हैं Students, लाइन के जो नीचे होते हैं vector, that are the direction ratio. ये देखिए मैंने आपको कल ये कार्टेशियन इक्वेशन बताई थी, X one Y one Z one passing point था और A B C be the direction ratio of M, यानी पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन रेशो को हम डायरेक्शन लाइन कहते हैं। तो ए बी सी नीचे है तो ए बी सी क्या है, पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन, यानी लाइन के डायरेक्शन रेशो बोलते हैं हम। तो मीन्स हमारे पास इस लाइन के direction ratio L one M one N one है और जो रिक्वायर्ड लाइन उसके ए बी सी है। अब जब रिक्वायर्ड लाइन इस लाइन से परपेंडिकुलर है तो उनके डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई जीरो होगी, यानी A L one plus B M one plus C N one equal to zero. Required line इससे भी परपेंडिकुलर है, so A L two plus B M two plus C N two किसके इक्वल है, जीरो के। और कल मैंने आपको करना सिखाया था Students कि जो अगर ए बी सी की वैल्यू निकालनी है तो एल वन और एम वन को दोबारा यहाँ पे लिख, लिख लें, एल वन एम वन, बाद में आपने इरेजर से इरेज कर देना है, और एल टू और एम टू को यहाँ पे भी दोबारा लिख लें, यानी जो ए बी के कोफिशिएंट है उनको हम यहाँ दोबारा लिख लें। तो ए अपॉन लिखेंगे हम, क्रॉस मल्टी ए अपॉन लिखेंगे तो इसकी यहाँ मल्टीप्लाई, यानी जो इसके कोफिशिएंट हैं एम वन की यहाँ मल्टीप्लाई, एम वन की यहाँ multiply, M one N two, M one N two minus का साइन, फिर इसकी यहाँ multiply M two N one, यानी कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करेंगे ना ए और बी के। और बी अपॉन लिखना है Students, फिर एन वन की यहाँ multiply N one L two minus N two L one, और सी वन सी अपॉन लिखना है Students तो L one M two minus L two M one. अब देखिए Students ए बी सी ये तीनों इक्वल हैं, तो यानी ये A upon B upon C upon, ये let, let these are equal to, यानी ये डायरेक्शन रेशो आए हैं student, let these are equal to K, let हमने इसको के किसके इक्वल मान लिया, के के। तो ए किसके इक्वल आएगा students, M one N two minus M two N one into K. इसी तरह B is equal to N one L two minus N two L one, और ये भी किसके इक्वल है, इंटू के। और सी इज इक्वल टू, इसको भी के से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यानी सभी के के इक्वल हैं, तो L one M two minus L two M one into K, K से यानी ये सभी के इक्वल है तो इसको भी के के इक्वल किया तो के इंटू ये आ जाएगा। तो अब ये डायरेक्शन रेशो Students, अगर कोई डायरेक्शन रेशो में कोई चीज़ कॉमन है तो हम उससे कैंसिल करते हैं। अब के कॉमन है सब में तो के से कैंसिल करते हैं। तो direction ratio of required line क्या है, रेशो ऑफ रिक्वायर्ड लाइन वो आ गए students M one N two minus M two N one, और कोमा दूसरा आया हमारे पास N one L two minus N two L one, और तीसरा आया students L one M two minus L two M one. तो ये डायरेक्शन रेशो आ गए रिक्वायर्ड लाइन के। तो इक्वेशन ऑफ इक्वेशन क्या आ गई हमारे पास, equation of required line, required line क्या आ गई हमारे पास, एक्स माइनस अल्फा, क्योंकि रिक्वायर्ड लाइन यानी इक्वेशन ऑफ लाइन हमने निकालनी है ना जो यहाँ से पास करे अल्फा बीटा गामा, तो यानी पासिंग पॉइंट पता है X minus alpha Y minus beta और Z minus gamma upon direction ratio M one N two minus M two N one, N one L two minus N two L one, और ये L one M two minus L two M one. तो this is equation of required line.
तो Students अब इसका ट्वेल्थ क्वेश्चन करते हैं, बिल्कुल सेम रहेगा। ट्वेल्थ क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, find the equation of line passing through, passing point दे रखा है और दो परपेंडिकुलर लाइन दे रखी है, and perpendicular to these two line, तो दो परपेंडिकुलर लाइन दे रखी है, भी सेम है Students. तो पासिंग पॉइंट क्या दे रखा है Students हमारे पास, पासिंग पॉइंट वो है हमारे पास minus one three minus two. Passing point किसका है ये, of required line, required, required line Students ये आ गया। और गिवन टू परपेंडिकुलर लाइन क्या है, गिवन टू परपेंडिकुलर लाइन कौन कौन सी है Students, एक तो हमें दे रखी है x upon one, y upon two, z upon three, और दूसरी है Students x plus two upon minus three और y minus one upon two और z plus one upon five. तो Students वो कहता है उस लाइन की इक्वेशन जो इससे पास करे इन दो से परपेंडिकुलर हो। अगेन Students वही पता, लेट ए बी सी हमने क्या मान लिया, A B C be the direction ratio of required line. तो ए बी सी अगर डायरेक्शन रेशो हो गए तो since required line is perpendicular to line one, इसको वन कहें और इसको टू कहें। Since required line is perpendicular to one and two, one और टू से परपेंडिकुलर है तो रिक्वायर्ड लाइन के डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई इसके साथ जीरो हो जाएगी, यानी A into one plus two into B plus C into three is equal to zero, और इसके साथ भी zero, minus three A plus two B plus five C equal to zero. अब Students इसके आगे वन है, ये टू है, तो हमने क्या किया, वन और टू को दोबारा यहाँ लिख दिया, ये माइनस थ्री और टू को यहाँ लिख दिया, माइनस थ्री कोमा टू। तो ए अपॉन क्या आएगा Students, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से आपने बाद में इसको इरेज कर देना है, टू की यहाँ टू फाइव जा टेन माइनस टू थ्री जा सिक्स, और बी अपॉन थ्री थ्री जा नाइन माइनस नाइन और फाइव की यहाँ फाइव वन जा फाइव, और सी अपॉन लिखना है Students टू वन जा टू माइनस थ्री टू जैसे माइनस सिक्स तो प्लस का सिक्स, तो ए अपॉन आ गया four, B upon minus fourteen और सी अपॉन हमारे पास एट आ गया। और let all let these are equal to K, constant के इक्वल, तो ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा फोर के, B is equal to minus fourteen के और C is equal to eight के। और मैंने बताया था Students अगर कुछ भी कोई भी चीज़ कॉमन हो तो हम उससे कैंसिल कर सकते हैं। तो डायरेक्शन रेशो क्या आएंगे Students, इनको किससे कैंसिल करें हम, टू के से कैंसिल हो जाएंगे सभी, तो टू के से कैंसिल करेंगे तो हमारे पास टू, इसको टू के से डिवाइड करें तो ये बचेगा टू और ये आ जाएगा माइनस सेवन और ये आ जाएगा ए ए फोर, जब मैंने टू से कैंसिल किया, क्योंकि टू के से कैंसिल करेंगे ना हम, क्योंकि डायरेक्शन रेशो मेरे पास ही आ गए ना। डायरेक्शन रेशो पहले तो मैं के से कैंसिल कर देता हूँ, यानी फोर माइनस फोर्टीन और एट। अब फिर मैंने टू से कैंसिल करते तो ये आगे, तो इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड लाइन क्या आई, इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड लाइन क्या आई student, x minus x one, यानी एक्स माइनस पासिंग पॉइंट क्या है, minus one three minus two minus one और माइनस प्लस का वन, और वाई माइनस थ्री और जेड माइनस माइनस प्लस का टू, वाई माइनस थ्री और z plus two upon A B C, एक है टू और अपॉन माइनस सेवन और ये four. This is equation of required line. अब स्टूडेंट वेक्टर इक्वेशन लिखनी है तो ये पासिंग वेक्टर हो गया और ये पैरेलल वेक्टर बस आई जे के लगाना है हमने। अब नेक्स्ट है स्टूडेंट्स हमारे पास सेम है इसका सेकंड पार्ट, आप देख सकते हो ये लाइन पास थ्रू ये इस पॉइंट से and perpendicular to this two line. अब इन दो लाइन से परपेंडिकुलर है तो स्टूडेंट्स अब ये वेक्टर इक्वेशन दे रखे है लाइंस की, पहले कार्टेशियन दे रखी है अब वेक्टर इक्वेशन है। अब वो लाइन अगर परपेंडिकुलर है इन दो लाइन से तो उनके उसके डायरेक्शन रेशो की मल्टीप्लाई इसके साथ जीरो हो जाएगी, इसके साथ जीरो, सेम रहेगा स्टूडेंट्स क्वेश्चन। तो ट्वेल्थ का सेकंड पार्ट देखते हैं। Passing point of required line दे रखा है, पासिंग आप देख सकते हो पासिंग पॉइंट क्या दे रखा है, two minus two minus one three. Passing point क्या है हमारे पास, two comma minus one comma three, और गिवन टू परपेंडिकुलर लाइन क्या है, गिवन टू परपेंडिकुलर लाइन हमारे पास है, एक है r is equal to I plus J minus K plus lambda into two I minus two J plus K, ये वन हो गई। और दूसरी है two I minus J minus three K plus mu into I plus two J plus two K. अब स्टूडेंट्स उसने कहा है उस लाइन की इक्वेशन निकाली जो इससे पास करे और इन दो लाइन से क्या हो परपेंडिकुलर। अब दो परपेंडिकुलर लाइन पता है तो स्टूडेंट्स हमें किसी लाइन की इक्वेशन निकालनी है तो उसकी का पासिंग पॉइंट और डायरेक्शन रेशो पता होनी चाहिए। डायरेक्शन रेशो नहीं पता, लेट हमने अज्यूम कर लिए A B C be the direction ratio, direction ratio of required line, required line. तो स्टूडेंट्स रिक्वायर्ड लाइन के डायरेक्शन रेशो ए बी सी है, तो ये लाइन रिक्वायर्ड लाइन इससे परपेंडिकुलर है तो इसकी मल्टीप्लाई इसके डायरेक्शन, इस लाइन के डायरेक्शन रेशो क्या है स्टूडेंट, जो पैरेलल वेक्टर के होते हैं वही होते हैं ना डायरेक्शन रेशो। तो पासिंग पॉइंट है ये डायरेक्शन रेशो है, यानी पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन रेशो को हम लाइन के डायरेक्शन रेशो बोलते हैं। तो यानी ए की मल्टीप्लाई टू ए, अब हम लिखेंगे since Line is perpendicular to one and ये होगी टू, पहली और दूसरी से परपेंडिकुलर है, तो इसकी ए बी सी की मल्टीप्लाई इसके साथ भी zero, two A minus two B plus one C equal to zero, और इसके साथ भी A plus two B plus two C equal to zero. ये स्टूडेंट टू और माइनस टू को यहाँ दोबारा लिख दिया और ये वन और टू को दोबारा लिख दिया। अब ए अपॉन लिखना है तो अगेन माइनस टू टू जा फोर, माइनस का फोर, माइनस टू वन जा टू, और बी अपॉन लिखना है तो वन वन जा वन, माइनस टू टू जा फोर, और सी अपॉन लिखना है टू टू जा फोर, माइनस और माइनस प्लस का टू हो जाएगा। तो लेट, अ, हमारे पास आया A upon minus six, B upon minus three और सी अपॉन सिक्स। सो Students हमारे पास इसको हमने किसके इक्वल एज्यूम कर लिया, लैम्डा के या के के एज्यूम कर लिया, के के। तो ए इज इक्वल टू आया माइनस सिक्स के, बी इज इक्वल टू आया माइनस थ्री के और सी इज इक्वल टू आया सिक्स के। सो डायरेक्शन रेशो क्या आ गया Students, डायरेक्शन रेशो आ गया हमारे पास माइनस सिक्स के, माइनस थ्री के और सिक्स के। तो हम इनको कैंसिल भी कर सकते हैं, के से कैंसिल कर दें तो के से कैंसिल हो गए minus six, minus three, six. अब माइनस तीन से भी कैंसिल कर सकते हैं Students हम, तो माइनस तीन से जब इसको कैंसिल करेंगे Students तो माइनस तीन से डिवाइड करें, इसको माइनस तीन से डिवाइड करें तो आ जाएगा टू, और माइनस तीन को डिवाइड करें वन और ये आ जाएगा माइनस टू। जब माइनस थ्री से डिवाइड करें, क्योंकि माइनस थ्री से तो सभी कैंसिल हो रहे हैं, तो ये डायरेक्शन रेशो आ गए हमें हमारे, तो डायरेक्शन रेशो पता हो गया, चल गए हमें रिक्वायर्ड लाइन के। तो वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन क्या आएगी, वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन क्या आएगी Students, R is equal to A, A कितना है, पासिंग पॉइंट है टू माइनस वन थ्री, यानी two I minus one J plus three K plus lambda into B, B क्या पैरेलल वेक्टर के डायरेक्शन, पैरेलल वेक्टर क्या है two I plus J minus two K. So Students आज के लिए इतना ही, बाकी हम इसके क्वेश्चन थर्टीन टू सिक्सटीन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो समझ आई है। अगर आपको समझ आई है तो आप इस वीडियो को Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.